दोस्तों, ये है HDFC bank application जिसके अंदर आप मेरा डिटेल्स देख रहे हैं। customer ID मैंने निकाल रखी है, बट बहुत बार ये हो सकता है कि आपको customer ID नहीं पता है। मैं अगर होम पर चला जाऊँ, एप्लीकेशन को जिस तरीके से दिखाई देती है, customer ID अगर पता करना और एप्लीकेशन भी ओपन नहीं करिए तो उसका भी तरीका बताऊंगा। पहले एप्लीकेशन में कैसे आप customer ID पता कर सकते हैं वो देखते हैं। तो आपको सिर्फ ये मेन्यू का बटन दबाना है और यहाँ से नीचे की तरफ your profile का बटन होगा, इस पर चले जाना और पर्सनल प्रोफाइल पर चले जाना, आपको customer ID मिल जाएगी। पर हो सकता है एप्लीकेशन से आप लॉग्ड आउट है और लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं किसी वजह से और नेट बैंकिंग में लॉगिन करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली क्रोम ओपन कर लेना। क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च कर लेना H D F C net banking login वाला बटन। इस पर जाने के बाद आपको देखिए यहाँ पर तरह तरह की लिंक्स दिखाई देगी। आप H D F C net banking वाले लिंक पर क्लिक कर देना। यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो आपको दिखाई देगा लॉगिन टू नेट बैंकिंग। इस पर क्लिक करोगे तो आपको दिखाई देगा लॉगिन टू नेट बैंकिंग, जिसमें बोला जा रहा है कि भाई customer ID या यूजर आईडी डालो, बट वही हम भूल गए हैं। तो नीचे की तरफ एक बटन है फॉरगॉट customer ID, आपको सिंपली इस पर टच कर देना है। टच करने के बाद तीन स्टेप का एक प्रोसेस आएगा आपके सामने। देखिए रिट्रीव customer ID, बड़ा सा पेज खुलेगा। यहाँ पर फर्स्ट स्टेप है कि भाई आपको थोड़े बहुत डिटेल्स अपने डालने हैं, दूसरा है कि भाई आपको ऑथेंटिकेट करना है, और तीसरा वीडियो है, तीसरा है कि कंप्लीट हो गया सेटअप। तो चलिए एक एक करके डिटेल्स डालते हैं। तो हम सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालेंगे और मोबाइल नंबर से पहले देखिए all customers are requested to also enter the country code. तो आपको यहाँ पर लिखना होगा अपना कंट्री कोड, जो कि इंडिया का प्लस नाइन वन होता है, वो हम यहाँ पर डाल देते हैं। इसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है जो आपके पैन कार्ड या आधार कार्ड पर लिखी हुई है। तो यहाँ पर मैं डेट डालता हूँ। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको पैन डिटेल्स डालनी होगी और नीचे की तरफ सिक्योरिटी चेक का जो कैप्चा है वो आपको डालना होगा। तो पैन डालते हैं। पैन डालने के बाद आपको अपना कैप्चा यहाँ पर डालना है जो लिखा हुआ है। इतना करने के बाद आप कंटिन्यू का बटन दबाएंगे। तो देखिए जैसे कि हमने कंट्री कोड लिखा था यहाँ पर प्लस नाइन वन, वो नहीं, आप यहाँ पर प्लस नहीं लिख सकते हैं, आपको सिर्फ नाइन वन के साथ जाना होगा और कंटिन्यू करूंगा। सेकंड स्टेप पर हम पहुंच जाते हैं जहाँ पर आपको एक ओटीपी भेजी गई है, ओटीपी का वेट करना है और फिर ओटीपी यहाँ पर डालनी होती है। ओटीपी डालने के बाद नीचे कंटिन्यू का बटन है वो आपको दबा देना है और देखिए आपका जो है स्टेप थ्री कंप्लीट हो चुका है। अब आप देखिए यहाँ पर आपको दिया गया है your customer ID is, और ये नंबर आपको यहाँ पर दिखा दिया जाता है। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पर अपनी customer ID देख सकते हैं, फिर एप्लीकेशन में लॉगिन कर सकते हैं, नेट बैंकिंग में लॉगिन कर सकते हैं, जैसे भी आपको लॉगिन करना हो आप कर सकते हैं। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।